Madhya pradesh के पिछोर से विधायक प्रीतम सिंह लोधी के बेटे के खिलाफ हत्या के मामले में एफआईआर दर्ज हुई और अब उनके बेटे को गिरफ्तार कर लिया गया है। ये पूरा मामला क्या है आपको विस्तार से इस रिपोर्ट में हम बताएंगे। नमस्कार, आप देख रहे हैं MP Tak और मैं हूं आपके साथ आकांक्षा ठाकुर। दर्शकों को बता दें कि BJP विधायक प्रीतम सिंह लोधी, जो कि पिछोर विधानसभा सीट से इस बार जीत कर आए हैं, उनके बेटे दिनेश सिंह लोधी के खिलाफ हत्या का आरोप में मामला एक एफआईआर दर्ज की गई। इस एफआईआर को दर्ज करने के बाद दर्शकों को बता दें कि दिनेश सिंह लोधी जो है उसकी गिरफ्तारी भी हो गई है। पूरा मामला आपको बता देते हैं। आपको बता दें कि पिछोर से BJP विधायक प्रीतम सिंह लोधी के बेटे दिनेश लोधी पर एफआईआर दर्ज हुई है। रविवार की रात को जलालपुर में रविंद्र सिंह यादव और उनके भतीजे को स्कॉर्पियो से टक्कर मारने की कोशिश की गई थी। ये आरोप दिनेश सिंह लोधी पर लगा है। वहीं घर के बाहर एक एक्टिवा खड़ी थी जो कि स्कॉर्पियो की चपेट में आ गई थी। आपको बता दें कि पुलिस ने विधायक पुत्र दिनेश लोधी पर पुरानी छावनी थाने में हत्या के प्रयास समेत दूसरी धाराओं में एफआईआर दर्ज की थी। ये भी बता दें कि एफआईआर दर्ज करने के बाद अब दिनेश सिंह लोधी को गिरफ्तार कर लिया गया है।
कल रात में 10 बजे के आसपास की एक इंसिडेंट है जिसमें ये व्यक्ति जो है इसने अपनी गाड़ी से चढ़ाने की कोशिश करी और ऑलमोस्ट घर को भी डैमेज किया। इस पे तत्काल पुलिस मौके पर पहुंची थी और इसमें विधायक जी को जब पता लगा तो विधायक जी ने इसको खुद ही भी पकड़वाने में पुलिस की मदद करी है। वर्तमान में इसको पकड़ लिया गया, 307 का प्रकरण पंजीबद्ध करके इसको गिरफ्तार किया गया। इसका पूर्व का क्रिमिनल रिकॉर्ड भी है, उस पर कार्रवाई की गई।
वहीं आपको बता दें कि इस पूरे मामले में पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। इस मामले में अब जांच की जा रही है और जल्द ही चार्जशीट फाइल करके जो आरोपी है दिनेश सिंह लोधी, प्रीतम सिंह लोधी का बेटा, उसे न्यायालय के सामने पेश भी किया जाएगा। इस मामले में जो भी अपडेट होगा वह MP Tak सबसे पहले अपने दर्शकों को के पास पहुंचाएगा। मध्य प्रदेश जुड़ी तमाम खबरों के लिए बने रहिए MP Tak के साथ।